विराट की तरह बनने की करता कोशिश कोई गेंदबास नहीं देता उसे भाव इस पार्ग बलेबास की खुल गई सारी पोल साथी खिलाडी ने कहा उनकी बैटिंग में है जोल पूरू क्रिकेटर के बायान से भी मचा तहल का आप तो खिलाडी भी बोलने लगें हाला ड्रेसिंग रूप के राज से मचा शोर केंक आप भी नहीं कोई सोर कहते हैं न हीरे को परकना है तो अंदेरे का इंतिजार करो धूप में तो काच के टुकड़े भी चमकने लगते हैं जी हाँ हमारी इबाद सौफीजडी सही साबित होने वाली है दिरसल खिलाडी और क्रिकेट एक्सपर्ट अकसर ही आज के मौझूदा दौर में अगर किसी खिलाडी से किसी खिलाडी की तुलना करते ही और खास तोर पर बल्ले बाजी में तो वो है विराट कोली हर कोई इस होड में लगा है कि वो किंग कोली को पचार दे हर कोई विराट जैसी बल्ले बाजी करना चाहता है लेकिन हमें ये समझना होगा कि विराट एक दिन में क्रिकेट के किंग नहीं बने उन्होंने क्रिकेट के खेल में खुद को साबित किया है कई ऐसे रिकार्ट्स तोड़े मुश्किल हालात में टीम को उबारा अगर दिन देखा तो काली रात भी देखी वो काफी समय से आउट अफ फॉर्म भी थे उस हालात में एक्सपर्ट्स ने भी एक वक्त उन्हें टीम से बाहर तक करने की वकालत कर दी थी जिसे देखो हर कोई विराट को सला देने में लगा था कुछ लंबे अर्से तक विराट का बल्ला खामोश रहा फिर भी अगर आकड़े देखे तो विराट के असपास कोई भी बल्लेबास नहीं आ सका दे तो दिया था किंग ने सब को मौका फिर क्या हुआ किसी भी बल्लेबास में इतना दमखम नहीं था कि वो इस दोरान विराट को पार कर पाए लाग कोश्चों के बाद भी कोई भी बल्लेबास विराट को नहीं कर पाया पार लेकिन आज भी कई बलेवास खुद को विराठी समझते और इमेंसे एक है पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान और बलेवास बाबर आजम इसमें कोई दोरा नहीं कि बाबर का नाम भी अब शुमार दुनिया के बैतरीन क्रिकेटरस में होता है लेकिन अगर उनकी तुलना विराठ से की जाए तो यह बेमानी है ठीक वैसे ही जैसे पाकिस्तानी PSL की तुलना IPL से करते है आप तो पाकिस्तान से भी आवासे उटनी शुरू हो गई है कि बाबर खुद को विराठ समझते है हाँ यह अलग बात है कि उनसे कोई गेंदबाज नहीं डरता यह बात हम नहीं कहरें खुद बाबर के साथी खिलारी ने ऐसा बयान दिया है यही नहीं पूर्वर क्रिकेटर शाही डफरीदी ने भी साफ तोर पर कह दिया है कि बाबर में अभी वो काबिलियत नहीं जो उनकी तुलना विराठ से की जाए पाकिस्तान टीम के कप्तान बाबर आजम की हमेशा ही पूर भारती कप्तान विराठ कोली से तुलना होती रहती है मगर अब भी कोली की कुछ ऐसी चीज़े हैं जो बाबर में नहीं आ सके इसे दोरान इमाम ने कहा कि बाबर अपनी तुल्ला कोली से करता है हाला कि वो मानता है कि इतनी क्रिकेट खेल चुका है लेकिन अब तक कोली की तरह डॉमिनेंसी नहीं आई है उससे कोई गेंदबास भी नहीं डरता है वहीं पूर पाकिस्तानी ओल्ड राउंडर शायद अफ्रीदी ने कहा बाबर आजम टीम को मैच नहीं जिता सकता है वगर एक एंड पर खड़े होकर दूसरे बल्लवाजों को खिला जरूर सकता है क्योंकि बाबर अपनी पारी को बनने के लिए टाइम लेता है इसमें कोई शक नहीं कि वो वर्ल्ड नंबर वन प्लेयर है एक फिनिशिंग ही है जो बाबर को वेराट कोली और एबी डिविलर्स की लीग में या रैंक में जाने से रोकती है बत और मैच मिनर अब तक बाबर ने खुद को थाबित नहीं किया यहीं चीज उसकी क्लास में रुकावट बनी है इसके साथी बाबर के साथी खिलाडी इमाम मुलक ने कहा जिस तरह से कोली अपनी टीम के लिए मैच फिनिशर है और बोलर्स पर हावी हो जाता है उस तरह का काम अब तक बाबर नहीं कर सका मेरी इस पर बाबर से चर्चा होती रहती है और वो भी इस बाद से सहमत है बाबर भी कहता है कि टिक रेट खिल चुका हूँ डॉमिनेंसी और आनी चाहिए बाबर भी मानता है कि उसमें भी मैच फिनिश करने के कमांड और होनी चाहिए मेरा मानना है कि बाबर को अपने स्ट्राइक रेट पर काम करना चाहिए 50 के बाद अपनी मर्जी से खिलना चाहिए ताकि बोलर्स को उससे डर लगे बाबर जब पिछ पर सेट हो जाता है तब भी बोलर्स को उससे डर नहीं लगता अगर बाबर में फिनिशिंग टच आ गया तो इससे टीम को और उसको खुद भी फाइदा होगा हमने पहले ही का था हीरा तो उजाला हो या अंधेरा हर वक्त अपनी चमक बिखेरता है वो तो काच्च के टुकड़े होते ही जिनने उजाले की जरुत होती है इसमें कोई दो राय नहीं कि अगर क्रिकेटिंग जगत में आज भी किसी का राच चलता है किसी का सिक्का चलता है तो वो है केंग कोली उन्होंने फार्म में वापसी करते हुए टी टुएडी वर्लकप में भी ये साबित किया उन्होंने दिखा दिया कि class क्या होती है form तो आनी जानी चीज़ है ऐसे मगर बाबर और कोली के आपस में तुलना होती है तो ये भी fans के साथ बेमानी ही होगी वैसे बाबर आज़म क्या विराट कोली के बराबर कभी आप आएंगे इस बारे में आपकी राय क्या है आप हमें कमेंट गर बता सकते हैं बिरे रिपोट भारत पॉसिटेब